नम्सकार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है सोने दो नमा, क्यों परिशान कर रही हो अरे भाग्यवान, क्यों मेरी बिट्या को तंग कर रही हो सोने भी दो इसे लो, बाप बेटी दोनों एक जैसे हैं देख ले न, आपकी ये लाडली ससुराल जाके हमारी नाक कटाएगी मैं कहती हूँ, अब भी वक्त है, अपनी ये आदते सुधार ले वनना ससुराल में तेरी सास कान खीच कर तुझे सीधा करेगी वही तुझे सबक सिखाएगी दनिया में आज ते कोई ऐसे सास पैदा नहीं हुई मा जो सुधा चौपड़ा को सबक सिखा सके लेकिन होनी को कुछ औरी मन्जूर था सुधा के शादी एक ऐसे घर में हो जाती है जहां उसकी सास एक रिटाइड पुलिस वाली थी अब कहानी में मजाएगा हाँ मा, यहाँ सब बहुत अच्छा है मेरे ससुराल के लोग भी ना बहुत मिलनसार है चीके मा, मुझे नेंद आ रही है, फोन रखती हूं मा ठीक सुबा पाँच बजे अरे जल्दी उठो भागिवान, वना कयामत आ जाएगी हैं? अरे क्या हुआ? कौन सी कयामत आ जाएगी? अरे मेरी मा आ जाएगी, तुम नहीं जानती इस घर में सिर्फ मेरी मा का हुकम चलता है, सबको सुबा पाँच बजे बिस्तर छोड़कर हॉल में पहुँचना ही पड़ता है अरे, अब इंसान क्या अपनी नेंद भे पूरी नहीं करेगा? यहां मजाग चल रहा है क्या? तब ही वहाँ सुधा की सास आ जाती है अटेंशन! मजाग तो तू समझ रही है बाबू यह मेरा घर है और यहां हर किसी को डिसिप्लिन में रहना होगा अटेंशन! अरे मा जी लेकिन इतनी सुबह कौन उठता है? अरे मा जी लेकिन अब तो आप रिटायर हो गई हो ना तो क्या हुआ? शेर कितना भी बुड़ा हो जाए शिकार करना नहीं छोड़ता उसी तरह हम पुलिस वाले रिटायर होने के बाद भी अपने अनुशासन में ही जीवन जीते हैं चलो अब बेकार की बहस बंद करो और उठकर हॉल में चलो अभी आदा गंटा तुम सब की परेड चलेगी अटेंशन अरे मैं कोई परेड परेड नहीं करने वाले सुधा की सास अपनी बहु का ये बरताओ देख जला उठती है गोर से देख तू कहां और किस के सामने खड़ी है यहां बात सिर्फ एक बाहर समझाई जाती है बस अटेंशन इतना कहकर सुधा की सास चली जाती है अपनी सास का ये रूप देखकर सुधा घबरा जाती है और जल्दी से उठकर बाहर चली जाती है उस दिन से सुधा की जिन्दगी बदल जाती है हाई ठग गई मैं तो ये घर है या जेल कितना काम करना पड़ता है लाइए दीदी, दो रोटिया और दीजिये, मुझे बड़ी भूग लगी है ठहर जा बहू, ये तू क्या कर रही है? मैंने सब की खाने का हिसाब तैका रखा है तुम चार रोटी से ज्यादा नहीं खा सकती और ये मिर्च मसाला भी नहीं चलेगा मेरी बहुए एकदम फिट होनी चाहिए अटेंशन! क्यों माजी, आप हमें दंगल में लड़ने के लिए तयार कर रही हैं क्या? क्या कर रही हो सुदा? माजी को मजाग बिलकुल पसंद नहीं है चुप करके खाना खालो, इसे में बलाई है इस तरह दीरे-दीरे सुदा अपने सास के रंग में पूरी तरह रंग जाती है लेकिन इसका उल्टा ही असर पड़ता है सुदा अपनी सास से भी ज्यादा अनुशासन की पक्की हो जाती है सुदा की सास तो सबको पांच बज़े उठाती थी लेकिन सुदा सब को चार बजे ही उठा देती थी दूसरी तरफ सुदा की सास की उम्र भी हो चलती है मा जी आज कलाब सुबो उटने में बहुत आना कानी करती है मुझे ये सब बलकुल पसंद नहीं है अरे बहु मैं तेरे हाथ जोड़ती हूँ भगवान के लिए अब मुझे छोड़ दे इतने सवेरे उटना और कसरत करना अब मेरे बस की बात नहीं है मा जी आप मैदान छोड़के भाग रही है आप तो पुलिस वाली है अटेंशन अरे अब कहा की पुलिस वाली अब तो मैं रिटायर हो चुकी हूँ गिड़ाते देख सुधा मन ही मन मुस्कुराती है इस तरह उस दिन के बाद से सुधा के ससुराल वाले एक सामान्य जीवन जीने लगते हैं